अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे fax machine क्या है और imaging system क्या है। लास्ट lecture के अंदर हम डिस्कस कर रहे थे कि सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस कौन कौन सी होती हैं। हमने देखा था कि हमारे पास दो टाइप्स होती हैं सोर्स डाटा एंट्री डिवाइसेस की, एक स्कैनिंग डिवाइसेस और दूसरी हमारे पास इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। तो हम स्कैनिंग डिवाइसेस पढ़ रहे थे, उन स्कैनिंग डिवाइसेस में हमने दो तरह की स्कैनिंग डिवाइसेस को देख लिया था, जिसमें हमारे पास था बार कोड रीडर था और mark and character recognition devices थी। आज हम देखेंगे कि fax machine क्या है और imaging system क्या है। सबसे पहले चलते हैं fax machine की तरफ कि fax machine क्या है। fax machine बेसिकली एक हमारे पास ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो आपके डॉक्यूमेंट्स को एक जगह से दूसरी जगह पर सेंड करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास एक पीस ऑफ पेपर है, आपने वो पेपर किसी दूसरे सिटी में सेंड करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, fax machine का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप वो पेपर अपने सेंडर वाली साइड पे इंटर करेंगे, सेंडर वाली साइड पे मौजूद fax machine के ऊपर अंदर इंटर करेंगे और वो आपकी टेलीफोन लाइंस के सेंड कर दी जाएगी आपकी रिसीवर वाली एंड पे। जो रिसीवर वाली एंड पे मौजूद fax machine क्या करेगी, उस पेपर को रिसीव करेगी और उसकी एक कॉपी रिसीवर को प्रोवाइड कर देगी। fax machine करती क्या है, जो fax machine आपके पास सेंडर वाली साइड पे होती है वो आपसे डॉक्यूमेंट को लिखती है और उस डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट कर देती है डिजिटल फॉर्म के अंदर। फिर वो डिजिटल सिग्नल्स आपके टेलीफोन लाइंस के थ्रू होते हुए आपके रिसीवर वाली साइड पे पहुंच जाते हैं। रिसीवर की साइड पे मौजूद fax machine उन डिजिटल सिग्नल्स को रिसीव करती है और रिसीव करने के बाद उसे कन्वर्ट कर देती है हार्ड कॉपी के अंदर, उसे प्रिंट करके रिसीवर को दे देती है। हमारे पास fax machine दो तरह की होती हैं, एक आपके पास होती है dedicated fax machine और दूसरी आपके पास होती है fax modem. इन दोनों में स्लाइट सा डिफरेंस है। जो आपके पास dedicated fax machine होती है ये बेसिकली सिर्फ और सिर्फ जो डाटा ट्रांसफ़र करती है, आपकी डॉक्यूमेंट्स ट्रांसफ़र करती है, वो fax machine से दूसरी fax machine में सेंड करती है। यानी कि आपके पास क्या होता है, रिसीवर और सेंडर दोनों साइड में क्या होती है, fax modem होती है, और आप एक fax modem से दूसरे fax modem में डॉक्यूमेंट्स को सेंड करते हैं या रिसीव करते हैं। लेकिन आपके पास जो fax modem होती है वो क्या है, वो आपके पास थोड़ी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। उसमें आप क्या कर सकते हैं, fax modem से डाटा को या डॉक्यूमेंट्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं आपके कंप्यूटर की तरफ, जबकि ये फैसिलिटी आपके पास dedicated fax machine में नहीं होती।
सेकंड पे हमारे पास हमने आज जो डिस्कस करना था वो था imaging system. Imaging system basically हम इमेज स्कैनर्स को कहते हैं। ये स्कैनर्स करते क्या हैं कि आपके टेक्स्ट, ड्राइंग्स या इमेजेस को स्कैन करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। स्कैन करने के बाद ये उस डाटा को कन्वर्ट करते हैं डिजिटल फॉर्म के अंदर और फिर उन डिजिटल फॉर्म को कंप्यूटर के अंदर सेव कर लेते हैं। आपके पास जो इमेज स्कैनर्स हैं वो कलर और ब्लैक एंड वाइट दोनों में मौजूद होते हैं, यानी कि वो आपके जो इमेज को ब्लैक एंड वाइट कलर्स में भी सेव कर सकते हैं या आपके पास अगर कोई कलर इमेज है तो उसको भी वो सेव करने के लिए कंप्यूटर के अंदर इस्तेमाल होते हैं। यहाँ पे हमारे पास स्कैनिंग डिवाइसेस वाला पोर्शन ख़त्म होता है। नेक्स्ट lecture में हम देखेंगे कि हमारे पास इनपुट डिवाइसेस और ऑडियो इनपुट डिवाइसेस और वीडियो इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं।